जय हिंद दोस्तों, अगर आप ssc gd का पेपर दिए हैं तो आप सभी के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी है जो कि इस वीडियो में आप सभी को बताने वाले हैं। जितने भी कैंडिडेट हैं जो कि ssc gd 2024 का एग्जाम दिए हैं वो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखेंगे और जिनके कम नंबर बन रहे हैं उनके लिए यह वीडियो खास करके बनाई जा रही है। अगर आप ssc gd 2024 का एग्ज़ाम दिए हैं, एग्ज़ाम का आंसर की चेक करने के बाद अगर आपको लगता है कि इतने नंबर में हमारा सिलेक्शन नहीं होगा तो आप सभी वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। आज हम आप सभी को इस वीडियो में सारी जानकारी देने वाले हैं कि ssc gd भर्ती में कितने नंबर पाने वाले अभ्यर्थी को Cut Off, मतलब कितना Cut Off रहने वाला है, जिससे आप सभी को यहाँ पर फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा। खास करके ssc gd वाले बच्चों के लिए वीडियो इंपॉर्टेंट रहने वाली है। ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे इस वीडियो को शेयर करें ताकि उन सभी को भी जानकारी मिल सके जो बच्चे ssc gd में कम नंबर लेकर आए हैं। सबसे पहले मैं आप सभी को बता दूं कि ssc gd का यहाँ पे री एग्जाम हुआ था, आप सभी जानते होंगे, और री एग्जाम कुछ सेंटर का हुआ था और इसी के कारण यहाँ पर Cut Off में काफ़ी ज़्यादा फर्क देखने को मिलेगा। और नॉर्मलाइजेशन में कितना फ़ायदा किसको मिलेगा ये आप सभी I Q rank की वेबसाइट से पता कर चुके होंगे। अभी यहाँ पे बात करें तो I Q rank की जो वेबसाइट है कि उसमें कितनी सच्चाई है, तो आपको बता दें कि जितना भी I Q rank में आपको बता रहा है नॉर्मलाइजेशन, एसएससी के नॉर्मलाइजेशन में सिर्फ 2 से 4 नंबर का ही ज़्यादा बताता है I Q rank, ठीक है। अगर आप I Q rank से अपना नॉर्मलाइजेशन चेक कर चुके हैं तो ब-, बहुत अच्छा किया है। 2-4 नंबर आप सभी उससे माइनस ही रखिएगा, प्लस रखने की गलती बिल्कुल मत करिएगा, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं कि इस बार नॉर्मलाइजेशन के बेसिस पर ही बच्चों का फाइनल सिलेक्शन होने को बात हो रही है, ठीक है। किस लिए? क्योंकि यहाँ पे किसी बच्चे को नॉर्मलाइजेशन में 25 नंबर मिल रहे हैं, किसी को यहाँ पे 30 नंबर मिल रहा है, ठीक है। अगर आपका कितना नॉर्मलाइजेशन में नंबर बन रहा है और कितना आपका रॉ स्कोर है, इसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। और ssc gd वाले बच्चों ध्यान सुनिएगा, अगर आपका कम नंबर है तो आप भी यहाँ पे अपने फिजिकल की तैयारी को शुरू करिए, क्योंकि बिना फिजिकल पास किए आप सब यहाँ पे नहीं रह सकते, ठीक है। क्योंकि आपको फिजिकल क्वालिफाई करना ही पड़ेगा अगर फिजिकल के लिए आपका कॉल लेटर आता है तो। और फिजिकल की अगर बात करें तो Cut Off कम जाने की उम्मीद है, ध्यान दीजिएगा। जितने लोग बता रहे Cut Off हाई जाएगा, Cut Off आपके कम जाने के चांसेस हैं। और नॉर्मलाइजेशन में नंबर पाकर आप भी पहुंच सकते हो Cut Off तक, तो इसलिए आप भी फिजिकल की तैयारी को करते रहिए, ठीक है। अगर आपके भी यहाँ पे 60-70 नंबर बन रहे हैं या 50 नंबर बन रहे हैं और आप सभी उन स्टेट से आते हैं जिनकी Cut Off यहाँ पे हमेशा कम देखने को मिला है, गुजरात हो गया, असम हो गया, नॉर्थ ईस्ट के जितने भी बच्चे हैं, सारे बच्चों को मैं बता दूं कि आप सभी अपने फिजिकल की तैयारी करते रहिए। आप सभी को यहाँ पे फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा, ठीक है। और आपको बता दें कि पिछली बार इसी के चलते यहाँ पर मिनिमम पास मार्किंग जो 35% था उसे घटाकर यहाँ पे 20% कर दिया गया था, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को यहाँ पे फिजिकल में मौका मिले, ठीक है। तो आप भी यहाँ पे फिजिकल की तैयारी करते रहिए। बाकी अगर आपने एनसीसी कर रखा है तो आपको एनसीसी का भी इसमें बेनिफिट मिल जाएगा।
खास करके ssc gd वाले बच्चे जितने हैं, मैं उन सबको इतना ही कहना चाहता हूं कि आप भी अपने फिजिकल की तैयारी शुरू करिए। अब समय कम है, ठीक है। फिजिकल आप सभी का अब यहाँ पे बात करें तो रिजल्ट आने के बाद जस्ट नेक्स्ट टारगेट है यहाँ पे फिजिकल का। रिजल्ट आप सभी का नेक्स्ट मंथ के फर्स्ट वीक में देखने को मिलने वाला है, ठीक है। तो आप सभी यहाँ पे लगातार तैयारी में लगे रहिए। बाकी जितना भी अपडेट होगा आपको इस चैनल के माध्यम से दिया जाएगा। फटाफट चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए। सारी तैयारी आप सबकी इस चैनल के माध्यम से हमेशा करवाई जाती है। ssc gd 27 अगस्त से एक नई भर्ती का अप्लाई शुरू हो रहा है, उसकी अगर आप सभी डिटेल में वीडियो पाना चाहते हैं कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, हम आप सबके लिए वीडियो जरूर लेकर आएंगे। चलिए फिर मिलते हैं किसी नई भर्ती और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।